bssc inter level भर्ती नोटिफिकेशन काफ़ी टाइम पहले रिलीज हो गया था एंड इसके जो एप्लीकेशंस हैं वो भी स्टार्ट हो चुके हैं। सो, इसमें दो तरह की Post है, एक तो typing जिसमें typing रिक्वायर्ड है और कुछ non typing वाली है। टोटल वैकेंसीज ग्यारह हजार प्लस हैं। ऑल इंडिया से यानी बिहार स्टेट से जो बिलोंग नहीं करते हैं, अदर स्टेट से आप बिलोंग करते हैं तो वो कैंडिडेट भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, मेल फीमेल पीडब्ल्यूडी सभी कैंडिडेट। ओके, लेकिन जो बिहार स्टेट के नहीं है स्थायी निवासी, यानी आप एमपी, यूपी, छत्तीसगढ़, दिल्ली अदर किसी स्टेट से हैं और आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको जो रिजर्व कैंडिडेट को रिलैक्सेशन मिलता है वो आपको नहीं मिलेगा। सिर्फ बिहार स्टेट के ही जो रिजर्व कैटेगरीज के कैंडिडेट हैं उन्हीं को यहाँ पर जो भी रिलैक्सेशन रहेगा, रिजर्वेशन रहेगा, वो उन्हीं कैंडिडेट के लिए रहेगा। इट मीन्स अदर स्टेट के कैंडिडेट जनरल कैटेगरी में अप्लाई करेंगे। ओके, permanent govt job है एंड इस vacancy से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन मैं आपको दूंगी, इसके एलिजिबिलिटी कंडीशंस, इस क्राइटेरिया, सिलेक्शन प्रोसीजर एंड जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स नोटिफिकेशन में दिए गए हैं सारे पॉइंट्स मैं आपके इस video में क्लियर करूंगी। नोटिफिकेशन लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, वहां से जब आप जाएंगे तो वहां से डिटेल नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकेंगे, साथ ही अप्लाई करने के लिए लिंक भी आपको वहीं पर मिल जाएगा। ओके, सो अगर आप भी 12th पास है, क्योंकि ये जो भर्ती है इंटर लेवल भर्ती है, 12th पास कैंडिडेट के लिए है। अगर आपको typing आती है तो भी आप इसमें एलिजिबल हैं और अगर आपको typing नहीं आती है तो भी आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। vacancy काफ़ी अच्छी है, ग्यारह हज़ार vacancy है। अगर आप ट्वेल्थ बेस पर जॉब सर्च कर रहे हैं तो आप जरूर इसमें अप्लाई कीजिएगा। ओके, सो हेलो एवरीवन, मैं हूं आस्था, वेलकम करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. So यहाँ पर मैंने ये नोटिफिकेशन ओपन कर लिया है। सबसे पहले यहाँ आप देखेंगे ऑनलाइन अप्लाई करने की जो डेट है वो सत्ताईस सितंबर से ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो गए हैं एंड इसकी लास्ट डेट है ग्यारह नवंबर। सत्ताईस सितंबर यानी ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ सितंबर 2023 से लेकर के इलेवेंथ नवंबर 2023 तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ये इंटर स्तरीय, इंटर लेवल यानी ट्वेल्थ लेवल की ये भर्ती है। द्वितीय किए जाने वाली द्वितीय इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा है ये, ठीक है। एंड यहाँ पर आप देखेंगे ऑनलाइन एप्लीकेशन इनवाइट किए गए हैं इंडियन सिटीजन से द्वितीय इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के माध्यम से अभ्यर्थियों का चयन यहाँ पर किया जाएगा। Post अगर हम देखें तो आप यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले निम्न वर्गीय लिपिक, यहाँ पर आपका पद नेम दिया गया है, यहाँ डिपार्टमेंट्स दिया गया है, यहाँ सैलरी दी गई है, तो इसमें आपको लेवल टू से सैलरी है। न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता, न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता इसमें ट्वेल्थ या ट्वेल्थ के इक्विवेलेंट मांगा गया है निम्न वर्गीय लिपिक के लिए, ठीक है। तकनीकी योग्यता यहाँ पर कंप्यूटर पर हिंदी में वर्ड प्रोसेसिंग एंड टंकण आनी चाहिए, typing यहाँ पर आनी चाहिए, तो ये typing के लिए हो गया, ठीक है। ये ये जो Post रहेगी यहाँ पर आपसे typing मांगी जाएगी। टोटल vacancy इस Post के लिए आप देख रहे हैं 38 एंड 13। ओके, अब इसके बाद है यहाँ पर नेक्स्ट है निम्न वर्गीय लिपिक, ये अलग-अलग डिपार्टमेंट्स के लिए है। निम्न वर्गीय लिपिक लेवल 2 ये गृह विभाग के लिए है। तो सभी में क्वालिफिकेशन है, अ, सेम रखी गई है, लेकिन यहाँ पर पोस्ट आप अलग-अलग डिपार्टमेंट में अलग-अलग आई हुई है, सॉरी वैकेंसीज अलग-अलग आई हुई है, किसी में कम किसी में ज़्यादा। जैसे कि ये सारे ही निम्न वर्गीय लिपिकीय पोस्ट के लिए हैं, लेकिन सभी विभाग वाइज यहाँ पर अलग-अलग vacancy है, किस विभाग में कितनी है, अगर जिस भी डिपार्टमेंट में ज़्यादा है आप किससे अप्लाई करना चाहते हैं वो यहाँ पर आप देख लेंगे। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर है निम्न वर्गीय लिपिक। निम्न वर्गीय लिपिक यहाँ पर श्रम संसाधन विभाग में जो निम्न वर्गीय लिपिक यहाँ पर लेवल 2 है, इंटरमीडिएट यहाँ मांगा गया है, 12th पास। यहाँ हिंदी टंकण के, अ, टंकण ज्ञान के साथ कंप्यूटर संचालन एवं टंकण, तो यहाँ पर हिंदी typing के साथ आपको कंप्यूटर पर वर्क करना आना चाहिए। यहाँ वांछनीय योग्यता सारी बताई गई है, लेकिन इसमें नहीं है। निम्न वर्गीय लिपिक लेवल 2 अल्पसंख्यक कल्याण विभाग में, इसमें भी इंटरमीडिएट है और यहाँ पे भी कंप्यूटर संचालन एवं कंप्यूटर टंकण का ज्ञान मांगा गया है। तो जो निम्न वर्गीय लिपिक की पोस्ट है वहां पर आपसे अब ये देखेंगे आप निम्न वर्गीय लिपिक की पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग में लेवल 2 से सैलरी रहेगी और इसमें जो क्वालिफिकेशन है वो कंप्यूटर संचालन एवं कंप्यूटर टंकण के साथ साथ इंटरमीडिएट उत्तीर्ण। तो निम्न वर्गीय लोअर डिवीजन क्लर्क यहाँ पर जो रहेगी उसमें आपसे typing मांगी गई है, ठीक है। अभी यहाँ पर निम्न वर्गीय लिपिक ही चल रहा है। नेक्स्ट यहाँ पे आ जाएगा अब फाइलेरिया निरीक्षक, ये स्वास्थ्य विभाग में है, लेवल 4 से इसमें सैलरी है, 12th पास इसमें एलिजिबल है। इस पोस्ट के लिए typing नहीं मांगी गई है, ठीक है। यहाँ पर टेक्निकल जो क्वालिफिकेशन है वो नहीं मांगी गई है typing इस तो अगर आपको typing नहीं आती है और 12th पास है तो आप साइंस से, साइंस से अगर आपने 12th पास आउट किया है तो आप फाइलेरिया निरीक्षक के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है सहायक अनुदेशक टंकण की, तो इसमें हिंदी इंग्लिश टंकण, क्योंकि ये लिपिक की ही है, टंकण के लिए ही है, तो यहाँ पर आपसे टंकण और 12th के साथ में यहाँ typing मांगी जाएगी। निम्न वर्गीय लिपिक है, जहां पर भी निम्न वर्गीय लिपिक यानी लोअर डिवीजन क्लर्क की vacancy है वहां पर typing रिक्वायर्ड रहेगी, किसी भी डिपार्टमेंट में हो, ठीक है। नेक्स्ट है राजस्व कर्मचारी की, इसमें सिर्फ 12th पास मांगा गया है और इसमें भी typing रिक्वायर्ड नहीं है, तो आप 12th के बेस पर इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं, सिंपल 12th के बेस पर अगर आपको typing नहीं आती है। इसके बाद पंचायत सचिव, पंचायत सचिव की जो vacancy है इसमें भी यहाँ पर टंकण वांछनीय में रखा गया है, एसेंशियल में नहीं है, 12th के बेस पर आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। टोटल vacancy आप देखेंगे इसमें पंचायत सचिव के लिए काफी अच्छी vacancy यहाँ पर आई हुई है। निम्न वर्गीय लिपिक जो पंचायती राज विभाग में है उसके लिए भी काफी अच्छी vacancy है, लेकिन इसमें भी यहाँ पर टंकण मांगा गया है क्योंकि निम्न वर्गीय लिपिक की है, 12th पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद निम्न वर्गीय लिपिक के लिए और भी अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में आप vacancy देखिए। निम्न वर्गीय लिपिक नगर विकास एवं आवास विभाग में अच्छी खासी vacancy आप यहाँ पर देख सकते हैं।
नेक्स्ट यहाँ पर निम्न वर्गीय लिपिक की ही ज़्यादातर वैकेंसीज आई हुई हैं, ठीक है। तो जो जहाँ पर typing रिक्वायर्ड नहीं है वो मैंने आपको Post बता दी है कौन कौन सी Post है। और आप यहाँ पर टोटल देखेंगे तो ग्यारह हज़ार अंठानवे यहाँ पर टोटल वैकेंसीज यहाँ बताई गई हैं। ओके, एंड अदर स्टेट के अप्लाई कर सकते हैं। आरक्षण वगैरह आपको नहीं मिलेगा, जनरल कैंडिडेट आप माने जाएंगे, जनरल कैटेगरी में आप इसमें आवेदन करेंगे। मेल फीमेल सभी अप्लाई कर सकते हैं। उम्र सीमा देखेंगे तो यहाँ पर जो एज है आपकी वो 1 अगस्त 2023 के आधार पर तय की जाएगी। कट ऑफ डेट आपकी फर्स्ट ऑफ अगस्त 2023 रहेगी, जिससे आपकी एज काउंट की जाएगी। एंड इसमें मिनिमम तो 18 साल होनी चाहिए और मैक्सिमम में अनारक्षित अनरिजर्व्ड मेल कैंडिडेट के लिए 37, अनारक्षित फीमेल कैंडिडेट के लिए 40, पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग मेल फीमेल के लिए 40, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति मेल फीमेल के लिए 42। तो अब जो बिहार स्टेट के बाहर के हैं, मेल हैं फीमेल हैं, एससी एसटी ओबीसी किसी भी कैटेगरी से हैं, सभी के लिए जो एज रहेगी वो फीमेल के लिए 40 और मेल के लिए 37 रहेगी। ओके, चलिए यहाँ पर हमने एज क्राइटेरिया देखा, क्वालिफिकेशन देखी, अब एप्लीकेशन फीस देख लेते हैं। सामान्य वर्ग, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के जो मेल कैंडिडेट हैं उनको 540 है, बाकी जितने भी कैंडिडेट रहेंगे सबके लिए यहाँ पर 135 है। लेकिन बिहार राज्य के बाहर के चाहे मेल हो फीमेल हो किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो सभी को 540 रुपये एप्लीकेशन फीस यहाँ पर पे करनी होगी। ऑनलाइन ही आपको अप्लाई करना है। परीक्षा की प्रकृति तो एमसीक्यूज टाइप रहेंगे, जिसमें चालीस बिहार कर्मचारी चयन आयोग परीक्षा संचालन नियमावली 2010 के आलोक में चालीस हजार से अधिक आवेदन प्राप्त होने पर प्रारंभिक परीक्षा आयोजित की जाएगी। ठीक है, प्री एग्जामिनेशन लिया जाएगा अगर चालीस हजार से ज़्यादा आप यहाँ पर, तो ग्यारह हजार तो वैकेंसीज आई हुई हैं इसमें अच्छी खासी, और अदर स्टेट से भी अप्लाई कर रहे हैं तो इसमें वैकेंसी जो एप्लीकेशन है काफ़ी बड़ी संख्या में आएंगे। प्री एग्जामिनेशन होगा सामान्य अध्ययन, सामान्य ज्ञान एवं गणित, मानसिक क्षमता जांच का। इसको क्लियर करने के बाद मेंस एग्जाम आपका इसमें रहेगा। ठीक है, प्री एग्जाम एमसीक्यूज टाइप्स रहेगा। प्री एग्जामिनेशंस के बारे में बताया गया है, उसका सिलेबस यहाँ पर आप देख सकते हैं। क्वालिफाइंग मार्क्स सामान्य वर्ग के लिए 40% है, पिछड़ा वर्ग के लिए 36.5% है, अनुसूचित जाति के लिए थर्टी फोर एंड अनुसूचित जनजाति जाति के लिए 32, महिला के लिए 32 एंड पीडब्ल्यूडी के लिए 32% लाना, यानी इस जो रिटन एग्जाम है इसको क्वालिफाई करना जरूरी है। डेट अगर आप यहाँ पर एक बार फिर से देख सकते हैं, अप्लाई करने की date and last date. Okay, so ये यहाँ पर है और अंतिम तिथि आपने देखी ली है। अब जो भी typing and non typing post की बात आप लोग कमेंट कर रहे थे तो मैंने आपको इसमें लिस्ट में सारा बता दिया। जहाँ भी निम्न लिपिकीय जो वर्ग है, निम्न वर्गीय लिपिक यानी लोअर डिवीजन क्लर्क की, वहाँ पर आपको typing रिक्वायर्ड है। बाकी अदर दो Post मैंने आपको बताई थी जहाँ पर typing रिक्वायर्ड नहीं है। सो, अगर आप 12th पास आउट हैं, काफ़ी अच्छी vacancy आई हुई है, आप जरूर इसमें अप्लाई कीजिएगा। एंड ये video अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.